Hello everyone, welcome to Bilaspur IAS Academy. See friends, हम लोग अभी तक जो देख रहे थे INDIAN FOREST TYPE स्टार्ट किया था, ठीक है, और INDIAN FOREST TYPES को हम लोग समझ रहे थे और उस फॉरेस्ट टाइप में हम लोग अभी तक क्या-क्या देख चुके हैं। आपका पहला और आपने देखा था जितने भी आपके सदाबहार वृक्ष और आपके हमने उसका नाम क्या दिया था, वर्षा वन और ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है, रेन फॉरेस्ट, रेन फॉरेस्ट और ट्रॉपिकल मतलब आपका उष्णकटिबंधीय रे वर्षा वन। और उसके बाद हम लोग गए थे आपके सदाबहार यानी कि आपके डेसिडियस को देखने गए थे, सॉरी सदाबहार नहीं, आपका पर्णपाती डेसिडियस, और उसके दोनों प्रकार को समझे थे। टोटल हमने चार वन उसको समझा था कि क्या-क्या होता है, किस तरह से। इसके आगे चलते हैं, भारत में और भी चीज़ों को समझते हैं और इसके आगे देखेंगे आपका जो अगला रीजन आएगा वो क्या है, आपका थॉर्न फॉरेस्ट, ठीक है, कांटेदार वृक्षों का जो वन होता है, ठीक है, तो थॉर्न फॉरेस्ट, थॉर्न फॉरेस्ट। इसके बाद आपका जो अगला आएगा वो है आपका ग्रासलैंड्स, ग्रासलैंड, और ग्रासलैंड के बाद हम लोग चलेंगे डेजर्ट और आपका मरुस्थली डेजर्ट को देखने, ठीक है। उसके बाद हम लोग चलेंगे माउंटेन, जितने भी आपके पर्वतीय वन है माउंटेन फॉरेस्ट उसको देखने के लिए, तो डेजर्ट, डेजर्ट फॉरेस्ट, ठीक है। तो ये तीन क्षेत्र को देखते हैं पहले, ठीक है। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, अगर पूरे के पूरे यहाँ से देखने चालू करेंगे तो सबसे पहले आपका पेड़ की हाइट बहुत ज़्यादा थी, कुछ इस तरह से थे। फिर उसके बाद क्या हुआ, पेड़ की हाइट धीरे धीरे कम होते जा रही है, ठीक है। और इस वाले रीजन में नीचे क्या था, पूरा दलदल क्षेत्र था। जैसे पेड़ की हाइट कम हुई थी तो क्या हुआ था, धीरे धीरे घास आ गए थे, ठीक है। अब इसको समझेंगे थॉर्न फॉरेस्ट को, तो पेड़ जो है इसका जो है डंगाल वंगाल जो सब छोटा होने लगेगा, ये पतले होने लगेंगे, जिसके ट्रंक्स हैं, जो ट्रंक्स हैं वो धीरे धीरे पतले होने लगेंगे इस तरह से, ठीक है। और इसमें क्या होगा, धीरे धीरे कांटे आने लगेंगे, जैसे बेल का होता है, खैर का वृक्ष होता है, ठीक है। तो ये क्या होंगे, बेल वेल के जो वृक्ष होते हैं, तो इसमें हल्के हल्के क्या होंगे, जंगाल पे छोटे छोटे कांटे होंगे, ठीक है, कटीले होंगे। और इसका जो प-, पत्ते जो है, पत्ते भी छोटे साइज़ के होंगे, कुछ इस तरह से रहेंगे और कटीले रहेंगे, ठीक है। दूसरी बात, जो घास है वो धीरे धीरे क्या होगा, जो ग्रासेस हैं, ग्रासेस की हाइट थोड़े से ज़्यादा होंगे, क्लियर है। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो थॉर्न है और ये जो ग्रासलैंड है, ये बहुत ही फेमस जगह हो जाएगा आपका पूरा का पूरा। अगर चीता ऐसे इंडिया में मिलता नहीं है, पहले उस पूरे पूरे रीजन में चीता देखने को मिलता है। और गिर जो फॉरेस्ट है, वो वाला जो क्षेत्र है, वो कहीं ना कहीं आपका थॉर्न फॉरेस्ट वाला रीजन बनता है और थोड़ा बहुत उसमें डेसिडियस की प्रॉपर्टी देखने को मिलती है, ठीक है। तो थॉर्न फॉरेस्ट, तो यहाँ पर सीधा क्या है, जो ट्रीज़ हैं, जो यहाँ पर जो आपको ट्रीज़ मिलेंगे, तो ट्रीज़ का पहली बात सॉफ्टवुड ही होंगे, लकड़ी जो उसकी होगी तो कमजोरी होगी, सॉफ्ट होगी। दूसरी बात उसमें क्या होंगे, नीडल्स होंगे, कांटे आएँगे, ठीक है, नीडल्स आएँगे। ये इसका एक स्पेशल एडेप्टेशन टाइप है, ताकि उस जगह में, क्योंकि वहाँ पर क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा सन है, वहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है, तो वो क्या होगा, धीरे धीरे जब सन बहुत ज़्यादा पेड़, पेड़ों के ऊपर बढ़ता है तो ट्रांसपीरेशन लॉस होता है, मतलब जितने जो पेड़ है पेड़ से वो क्या करता है, पानियों को खींचता है। तो ट्रांसपीरेशन लॉस कम हो इसलिए वो क्या करते हैं, अपने पत्तियों को ये सब चीज़ों को छोटे कर लेते हैं। वो क्या होता है, नीडल हो जाता है और उस नीडल से सन बहुत जल्दी, क्योंकि अगर आपको सीधा पत्ते के ऊपर सनलाइट पड़ेगा तो वहाँ से पानी को जल्दी खींचेगा, पर नीडल के ऊपर पड़ेगा तो उतना जल्दी खींचेगा नहीं। तो ये पूरा क्या है, ये एक एडेप्टेशन है सिर्फ। जितने भी वन होते हैं जो भी हैं, ये सिर्फ क्या है, सिर्फ एडेप्टेशन है, अलग-अलग क्षेत्र के हिसाब से वो अपने आप को ढाल लिए हैं, ठीक है। तो सॉफ्ट और इसके बाद नीडल्स देखने को मिलेंगे। और इसी कारण यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट जो आपको ट्री टाइप्स देखने को मिलेगा उसमें आपको क्या मिलेगा, बेल, ठीक है, आपके नीम्स, जो नीम हो गए, क्लियर, खैर का जो पौधा होता है या वृक्ष होता है खैर, तो ये सारे चीज़ आपको क्या मिलेंगे इस रीजन में देखने को मिलेंगे थॉर्न फॉरेस्ट में। और यहाँ पर अगर एनिमल टाइप की बात करेंगे, जो जानवर वगैरह, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्योंकि ऐसे रहेंगे जो मोस्टली आपके घासों में देखने को मिलते हैं और इस तरह की जगह में देखने को मिलेंगे। तो आपका चीता मिल सकता है, बट अभी भारत में ये है नहीं, ठीक है। राजस्थान का जो उस तरफ वाला रीजन है, भरतपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और ये वाला जो रीजन है, अगर उस जगह को अच्छे से समझेंगे तो वहाँ पर क्या मिलता है, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, पक्षियों की बहुत बड़ी प्रकार है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, ठीक है। और ये रीजन अगर इसका समझते हैं भारत में, अगर इसका हम लोग भारत में रीजन को समझेंगे तो ठीक है, अभी आपको उतना ज़्यादा जरूरत पड़ेगा नहीं। तो ये वाला जो रीजन है राजस्थान के पास का, पूरा मरुस्थली नहीं घुसना है। गुजरात का ये वाला रीजन थोड़ा सा महाराष्ट्र टच करेगा, एमपी का इस तरफ का रीजन, तो ये पूरा का पूरा बेल्ट जो आएगा इस तरह से, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा, थॉर्न फॉरेस्ट देखने को मिलेगा। और इसी के आसपास इस तरफ जो है जो रीजन बच रहा है और इधर का जो रीजन है यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, ग्रासलैंड देखने को मिलेगा, ठीक है। और ग्रासलैंड में भी क्या आपको मोस्टली आपको बर्ड्स देखने को मिलेंगी बहुत अच्छी अच्छी, और ग्रासलैंड में अलग अलग तरीके के घास मिलेंगे और उसमें एक बहुत ही फेमस घास होता है, क्या बोलते हैं, टसोकी ग्रास, ठीक है। ये बहुत ही अच्छा घास का प्रकार होता है, ये देखने को मिलेगा। और पूरा का पूरा अगर उस क्षेत्र को देखेंगे ना तो आज के डेट में वहाँ पर घासेस से ज़्यादा वो पूरा का पूरा क्या बन चुका है, वीट ग्राउंड बन चुका है। भारत में उस पूरे क्षेत्र में क्या हो रहा है, बहुत ज़्यादा गेहूँ उगाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या देखने को मिलता है आपको, वीट देखने को मिलता है, गेहूँ, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा ग्रासलैंड रीजन रहता है। और उसके बाद हम लोग जाते हैं तो डेजर्ट क्षेत्र बन जाता है। और डेजर्ट क्षेत्र में क्या होगा, यही जो कांटे वाले वृक्ष हैं ये क्या होंगे, पूरा का पूरा पेड़ क्या होगा, पूरा का पूरा पेड़ भी कांटे के जैसा कुछ इस तरह से बन जाएगा। और कैक्टस जो नागफणी है आपके कैक्टस, वो उस तरह से जाएंगे। और इसके अंदर जो होंगे, जो उसके वृक्ष के अंदर वाले जो पार्ट है उसमें पूरा क्या पूरा क्या होगा, पानी एकदम थिक मात्रा में। देखो पहले क्या था, पानी ईजिली निकलता था, पर इसके अंदर जब उसको तोड़ते हैं तो पानी नहीं निकलेगा, एक जेली जैसा रहता है, ठीक है, उसको बोलते हैं लेटेक्स। तो वहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, नागफणी वगैरह देखने को मिलेगा। और यहाँ पर जो आपको मोस्टली एनिमल्स दिखेंगे वो क्या होंगे, रेप्टाइल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। रेप्टाइल्स जैसे स्नेक हो गया, ये सारी चीज़ वहाँ देखने को मिलेंगे, रेप्टाइल, ठीक है, स्नेक। और दूसरा इसी क्षेत्र में अगर देखेंगे तो ऐसे एनिमल्स ही मिलेंगे जो उनको आपके क्या है, क्योंकि यहाँ पर भी पानी की अवेलेबिलिटी है नहीं, तो ऐसे जानवर जो बिना कम पानी में सर्वाइव कर जाएंगे तो वहाँ हम एक स्पेशल देखेंगे, कैमल देखेंगे, ठीक है।
अब देखो इंडिया में जो अगर देखेंगे तो ये वाला जो रीजन है और ये वाला जो रीजन है इसमें इतना ज़्यादा वेरिएशन नहीं देखने को मिलता। तो जो यहाँ देखने को मिलता है सेम टू सेम आप चाहें तो उसको यहाँ भी लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों में मोस्टली सब चीज़ें सेम देखने को मिलती है। यहाँ बस थोड़ा सा अलग हो जाता है, ठीक है, कैमल। तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिलेगा, कैमल देखने को मिलेगा। तो इसी हिसाब से आपका क्या है, थॉर्न फॉरेस्ट, ग्रासलैंड, डेजर्ट और इस तरह से बनता है, ठीक है। तो जो पहले का जो तीन रीजन देख रहे थे हम लोग, क्या था, कुछ इस तरह से था, फिर ऐसा है, फिर हम लोग गए थॉर्न फॉरेस्ट देखने के लिए, ग्रासलैंड और डेजर्ट। तो डेजर्ट्स में आपको उतना ज़्यादा आपका क्या है, फॉरेस्ट टाइप से अलग होता है, इसलिए वहाँ पर मैं ज़्यादा आपको बता भी ना, बस वहाँ पर स्पेशल एडेप्टेशन यही है कि पूरा का पूरा जो पेड़ जो टाइप्स है वो क्या होता है, कुछ इस तरह से बन जाता है और इसके नीडल्स बढ़ जाते हैं और यहाँ से आपका कैक्टस और रेप्टाइल्स देखने को मिलता है। तो मेजरली अगर आपसे पूछा जाएगा तो वो जो पहले बताया था वहीं तक, इस पर आपका आता ही नहीं है थॉर्न फॉरेस्ट ग्रासलैंड, बट ठीक है आप जो सेक्शन है वो देख लेते हैं। अब इसके बाद जो अदर्स, जो दूसरे आपके फॉरेस्ट टाइप है भारत के इंपॉर्टेंट, उसको भी थोड़ा सा देखते हैं, उसको समझते हैं, उसके बाद पूरा का पूरा मैप बनाकर उसको प्लॉट करेंगे सारे के सारे रीजन को, ठीक है। तो अगला जो हम लोग अगर देखते हैं फॉरेस्ट टाइप, तो उसमें हम लोग को दिखता है माउंटेन फॉरेस्ट, मतलब आपके पर्वतीय वन, माउंटेन फॉरेस्ट। और यहाँ पर वन क्यों बनता है, क्योंकि हाइट बहुत ज़्यादा होने से आपका क्या है, टेम्परेचर का भी वेरिएशन होता है और टेम्परेचर क्या हाइट बढ़ते के साथ कम हो जाता है। तो आपका फॉरेस्ट टाइप हाइट के साथ साथ बदलते जाता है, ठीक है। तो मेजरली आपका नीचे वाला जो क्षेत्र है, क्योंकि अगर हम लोग इंडिया का देखेंगे फॉरेस्ट वाला, अगर हिमालय वाला सेक्शन, तो अगर ये वाला हिमालय का सेक्शन देखेंगे तो इसके नीचे क्या था, यहाँ तक तो पूरा डेसिडियस था, ठीक है, पर्णपाती वृक्ष हम देख रहे थे, तो यहाँ तो आपका नीचे क्या दिखेगा, पर्णपाती डेसिडियस, ठीक है। अगर हम लोग इस तरफ देखते हैं तो यहाँ पर थोड़ा सा हमको सेमी एवरग्रीन वगैरह दिख रहे थे, तो डेसिडियस या सेमी एवरग्रीन नीचे वाले क्षेत्र में मिलेगा, क्लियर है, ये मिलेगा। और उसके ऊपर जो क्या है, अर्ध सदाबहार। उसके बाद अगर अर्ध सदाबहार इसको देखते हैं दोनों को, तो इसके जस्ट ऊपर जाएंगे तो क्या होगा, हल्का सा उसका टेम्परेचर चेंज होने के कारण ये पूरे के पूरे शीतोष्ण क्षेत्र जो टेम्परेट एरिया उसके जैसे बिहेव करेगा और वहाँ पर हमको क्या देखने को मिलेगा, कॉनीफेरस फॉरेस्ट, ठीक है, कॉनीफर्स, जहाँ पर आपके कुछ इस तरह से क्या होंगे, प्लांट के एडेप्टेशन देखने को मिलेंगे और वहाँ पर एनिमल टाइप फिर उसके हिसाब से दूसरा हो जाएगा। कॉनीफर्स के बाद और अगर ऊपर जाते हैं तो हमको क्या देखने को मिलता है, टैगा, ठीक है। और तैगा के ऊपर जाएंगे तो वहाँ पर देखने को मिलेगा जहाँ पर आपका स्नोफॉल वाला रीजन है वहाँ पर टुंड्रा। तो ये तो क्या था, नॉर्थ इंडिया में जो ये इधर वाला सेक्शन है वहाँ पर देखने को मिल रहा है। और अगर हम इसी को साउथ इंडिया में, दक्षिण भारत में देखेंगे तो एक स्पेशल देखने को मिलेगा आपका, ये दक्षिण भारत का क्षेत्र, यहाँ पर नीलगिरी और नीलगिरी वाले रीजन ऐसा रहेगा नीलगिरी, और ये नीलगिरी वाले रीजन में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा शोला फॉरेस्ट, ये इसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी हॉट स्पॉट्स में पढ़ाया है कि शोला फॉरेस्ट क्या होते हैं और वहाँ पर किस तरह के आपको प्लांट्स और एनिमल टाइप्स मिलते हैं। मोस्टली यहाँ पर क्या होता है कि आपका जो कॉफ़ी वगैरह का प्लांटेशन है उसके लिए बहुत अच्छा होता है, नीचे वाले पार्ट में थोड़े से ग्रासलैंड्स होते हैं, ठीक है। तो ये आपको देखने को मिलेगा शोला फॉरेस्ट और यहाँ पर कहीं पर आपको क्या देखने को मिलेगा, टुंड्रा टैगा या कॉनिफर्स और डेसिडियस एवरग्रीन फॉरेस्ट। तो ये पूरा का पूरा क्या है, अगर पूछता है भारत के माउंटेन फॉरेस्ट, माउंटेन फॉरेस्ट तो बता देना किस तरह से आपका हाइट और टेम्परेचर वेरिएशन के कारण ये वाले वन बनते हैं और साथ ही साथ इसके इंपॉर्टेंट कौन कौन से प्रकार हैं, उसके कौन कौन से टाइप्स। तो यहाँ पर अगर देखेंगे तो डेसिडियस और सेमी एवरग्रीन में जितने भी पौधे के और पेड़ के नाम बताए हैं वही सारे रहेंगे। कॉनिफर्स यहाँ पर जाएंगे तो आपका क्या मिलेगा, पाइन, ओक, ठीक है, फिर जुनाइपर, देवदर, ठीक है। तो इस तरह से आपको बहुत सारे अलग अलग ट्री टाइप्स मिलेंगे, ठीक है। टैगा में जाएंगे तो और थोड़ा सा बदल जाएगा, तो इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। और टुंड्रा वगैरह में देखेंगे तो और एक दो स्पीसीज़ के नाम लिख सकते हैं चाहे तो, रोडोडेंड्रॉन, ठीक है, मैपल का ट्री है, तो इस तरह से बहुत सारे हैं। और इंपॉर्टेंट एनिमल टाइप देखेंगे तो यहीं पर आपको क्या देखने को मिलेगा, स्नो लेपर्ड, स्नो लेपर्ड, ठीक है, ब्राउन बियर जो बड़े साइज़ के होते हैं, ब्राउन बियर्स, भूरे वाले भालू जो हैं ब्राउन बियर भारत में बहुत ही कम देखने को मिलते हैं, तो ये देखने को मिलेगा। स्नो लेपर्ड देखने को मिलेगा, ठीक है। ऊपर वाले क्षेत्र में और जाएंगे अगर आप लोग क्या बोलते हैं यहाँ जम्मू कश्मीर वगैरह के रीजन में, तो वहाँ स्पेशल टाइप की आपको गोट मिलती है, बकरी, उसके उसके खाल से क्या बनता है आपका शॉल बनता है, पश्मीना शॉल, ठीक है, चांगथांग उसको बोलते हैं, चांगथांग बकरी और चांगथांग गोट। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हैं, अलग अलग एनिमल टाइप्स और अलग अलग आपके फॉरेस्ट टाइप के हिसाब से क्या बता सकते हैं, INDIAN FOREST को पूरा का पूरा किस तरह से डिवीजन है। तो फाइनली इन सारे को समझने के बाद हम लोग INDIAN FOREST type को देखते हैं और उसके हिसाब से अलग अलग रीजन को देखते हैं कि कहाँ पर कौन सा फॉरेस्ट आता है। और अगर आप इतने चीज़ को अच्छे से समझते हैं कि कौन सा फॉरेस्ट कहाँ है, किस तरह से फॉरेस्ट टाइप है, तो इसके बाद हम लोग जाएंगे जैव भौगोलिक वर्गीकरण को देखने और आपको कहीं पर भी एक डाउट नहीं होगा, आप खुद ही बना लेंगे कि इसके बाद तो ऐसा ना वो दे दिए हैं दस, आप अपने मन से पचास तो बना लो, इतने सारे वर्गीकरण आपको खुद देखने लगेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले एक इंडिया के मैप बनाकर एक तो जनरल सा छोटा सा मैप और उसमें सारी चीज़ को प्लॉट करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। हाँ, हाफ हाफ करके दो बार बना लेंगे मैप को, ठीक है। तो चलिए, ठीक है, तो कुछ इस तरह से देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे थे इधर वाला रीजन, जो राजस्थान का ये वाला रीजन, तो ये पूरा का पूरा क्या था आपका डेजर्ट का रीजन है, ठीक है। इसके बाद का जो रीजन ये वाला जो क्षेत्र बन रहा है, ये थोड़ा सा इधर का गुजरात का ये वाला पार्ट, ये क्या है, ये आपके ग्रासलैंड्स हैं, ठीक है, ये पंजाब के क्षेत्र में भी देखने को मिलेगा और हरियाणा के क्षेत्र में देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये आपका डेजर्ट वाला आपका राजस्थान, गुजरात, ग्रासलैंड में भी क्या आएगा, राजस्थान का उस तरफ का पार्ट, साथ ही साथ आपका गुजरात का कुछ क्षेत्र देखने को मिलेगा, एमपी और साथ में ऊपर देखेंगे तो पंजाब और आपका हरियाणा। ठीक है, तो ये कुछ रीजन देखने को मिलेगा। इसके बाद आपने हमने और क्या देख रहे थे, डेसिडियस को बाद में देखते हैं लास्ट में को आप फिर से बनाकर। तो ये दोनों हो गया, ग्रासलैंड्स हो गए। अच्छा, थॉर्न फॉरेस्ट जो कांटेदार थे, थॉर्न। ठीक है, तो इसी क्षेत्र में ये जो क्षेत्र दिख रहा है बीच बीच का ये वाला रीजन, ठीक है, तो ये क्या है आपके थॉर्न फॉरेस्ट के रीजन है ये वाले। ठीक है, तो थॉर्न फॉरेस्ट, फिर उसमें क्या देखने को मिलेगा, गुजरात। ठीक है, उसके बाद महाराष्ट्र का रीजन देखने को मिलेगा आपका, हल्का सा एमपी में भी टच करेगा और नीचे कर्नाटक के रीजन में ये देखने को मिलेगा। ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में उधर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। तो ठीक है, तो ये कुछ थे क्या आपके इनिशियली तीन। ठीक है, तो आप सबसे पहले ये देख लेंगे ग्रासलैंड कहाँ कहाँ पे है, राजस्थान, गुजरात, एमपी, पंजाब, हरियाणा, डेजर्ट, गुजरात एंड राजस्थान। और आपका थॉर्न देखेंगे तो गुजरात, महाराष्ट्र, एमपी और कर्नाटक। तो ये कुछ रीजन है जहाँ पर हम लोग क्या देख रहे हैं, आपके कांटे वाले थॉर्न फॉरेस्ट को देख रहे हैं। अब अगला देखते हैं, इंडिया का दूसरा मैप बनाते हैं, छोटा मैप बनाकर। वैसे मैंने आपको ऑलरेडी दिखा दिया है तो आप उसमें ईजिली प्लॉट कर लेंगे। ठीक है, तो कुछ इस तरह से बना लेते हैं ऐसे। तो आपका ये वाला रीजन एवरग्रीन सदाबहार, उसके बाद का जो रीजन था एवरग्रीन के बाद का सेमी एवरग्रीन, ठीक है, यहाँ पर भी मैंने बताया था आपको, इधर पूरा एवरग्रीन दिखेगा और इसके बगल का जो रीजन है इधर पूरा क्या दिखेगा, सेमी एवरग्रीन देखने को मिलेगा। ठीक है, और ऊपर वाले रीजन में आपको क्या देखने को मिलेगा, माउंटेन फॉरेस्ट भी देखने को मिलेगा। तो ये वाला जो पूरा का पूरा रीजन है ये, और साथ ही साथ इधर से पूरा जाएगा, ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र बनेगा ये वाला, ये क्या है, माउंटेन फॉरेस्ट है, माउंटेन। और साथ ही साथ यहाँ पर नीलगिरी और इसके आसपास यहाँ पर जो शोला फॉरेस्ट दिखेगा, तो यहाँ दिखेगा शोला फॉरेस्ट। ठीक है, वहाँ पर दिखेगा आपको शोला फॉरेस्ट, वो mountain forest, semi evergreen, evergreen. और इसके बाद अगर देखेंगे भारत में तो आपको क्या देखने को मिलता है, मैंग्रोव्स। अब मैंग्रोव क्या है, मैंग्रोव एक स्पेशल टाइप्स ऑफ एडेप्टेशन है जो कि क्या होते हैं, खारे पानी में, सॉल्ट वाटर पे, खारे पानी पे रहते हैं। और खारे पानी में कैसे रहते हैं, क्योंकि इनके जो क्या होते हैं रूट्स हैं, रूट्स में एक स्पेशल प्रॉपर्टी है, रूट्स क्या होते हैं, पानी के बाहर आ जाते हैं और उसको बोलते हैं न्यूमेटोफोर्स। एक स्पेशल टाइप का जड़ होता है, जड़ को बोलते हैं न्यूमेटोफोर।
न्यूमेटोफोर्स, ठीक है। और इस जड़ों के कारण ये क्या कर सकते हैं, इजीली सॉल्ट वाटर में आपके सर्वाइव कर जाते हैं। और ये पूरा का पूरा एक रीजन देखने को मिलेगा मैंग्रोव का। तो मैंग्रोव सबसे इंपॉर्टेंट जो देखने को मिलता है, बहुत बड़ा क्षेत्र, वो दिखेगा आपको ये वाला रीजन, जहाँ पर दो तरह के मैंग्रोव दिखेंगे। सबसे पहले ये वाला जो रीजन है इसको बोलते हैं सुंदरबन, ठीक है, सुंदरबन मैंग्रोव, सुंदरबन और सुंदरबन, ठीक है। सुंदरबन के बाद यहीं पर आपका उड़ीसा, और उड़ीसा में यहाँ दिखेगा भितरकनिका, भितरकनिका, भितरकनिका मैंग्रोव। इधर आपका महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र की कोस्ट में यहाँ दिखेगा रत्नागिरी मैंग्रोव, क्या दिखेगा, रत्नागिरी, रत्नागिरी। रत्नागिरी के बाद ये वाला आपका गुजरात, और गुजरात में यहाँ दिखेगा क्या, कच्छ मैंग्रोव ये बोल सकते हैं इसको, ठीक है, Kutch, Kutch mangrove, clear. Kutch mangrove के बाद आपका अंडमान एंड निकोबार के पास यहाँ पर देखने को मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा Andaman and Nicobar mangrove, Andaman and Nicobar mangrove. खारे पानी में रहने वाले हैं, एक स्पेशल एडेप्टेशन है, उनके एक जड़ होते हैं न्यूमेटोफोर्स, उसके कारण वो क्या करते हैं, नॉर्मल खारे पानी में रह सकते हैं, ठीक है। दूसरा सुनामी वगैरह जितने भी वेव्स आते हैं इसके अगेंस्ट शेल्टर का काम करते हैं, मतलब वहाँ से जो वेव आते हैं उसको कमज़ोर कर देते हैं, जिसके कारण बहुत सारा नेचुरल हैजर्ड जो आ सकता है भारत में वो क्या होता है, इनके कारण रुक जाता है, ठीक है। तो क्या क्या है मैंग्रोव्स में आपका सुंदरबन, भितरकनिका उड़ीसा, रत्नागिरी आपका महाराष्ट्र, आपका कच्छ मैंग्रोव गुजरात, आपका अंडमान एंड निकोबार। अब ठीक है, यहाँ पर भी आपको मैंग्रोव देखने को मिलते हैं आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में। स्पेशल कोई नाम नहीं है, ऐसे आपको लिखना हो तो लिख सकते हैं आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु। इधर आपके केरला कोस्ट में भी थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा। तो पूरे भारत में जितने भी कोस्टल एरिया हैं लगभग हर जगह मैंग्रोव देखने को मिलता है, ठीक है। तो सुंदरबन मैंग्रोव सबसे इंपॉर्टेंट है आपका। सबसे ज़्यादा अगर मैंग्रोव देखे जाएंगे तो आपका सुंदरबन, आपका जो कोलकाता वाला रीजन है वहाँ पर दिखता है। और उसकी एक सबसे इंपॉर्टेंट मैंग्रोव में अगर वृक्षों की बात करें तो कौन सी है, सुंदरी, सुंदरी ट्री, ठीक है। तो सुंदरी को देखेंगे। तो इस तरह से कहीं ना कहीं आपका पूरा का पूरा INDIAN FOREST और INDIAN FOREST टाइप को डिवाइड किया गया है। देखिए ये लेक्चर आपका ज्योग्राफी में एक एक चीज़ को हम पूरा डिटेल में डील करते हैं, बट अभी हम लोगों को क्या करना है, इस वाले पार्ट में जो हम लोग पेपर 4 पढ़ रहे हैं यहाँ पर इसलिए बताया क्योंकि आपको कहाँ लेकर जाना है, इसको हमको कहीं ना कहीं छ-, भारत के जैव भौगोलिक वर्गीकरण से जोड़ना है, ठीक है। तो अगला लेक्चर में मैं आपको 10 रीजन और उस 10 रीजन में इन सारे फॉरेस्ट टाइप को डालकर दिखाऊंगा, ताकि आपका पूरा का पूरा पिक्चर समझ आ जाए और वो पूरा क्या हो जाएगा, बिल्कुल आसान हो जाएगा आपको भौगोलिक वर्गीकरण में। अगर एग्जाम में आता है भूल भी जाओगे तो आप खुद बना लोगे कि कौन से रीजन में क्या क्या देखने को मिलता है। तो होप आप लोगों को INDIAN FOREST टाइप का ये जनरल ओवरव्यू जैसा जो हम मैंने आपको अभी तक बताया वो अच्छा लगा होगा। और अगले लेक्चर्स में हम लोग जैव भौगोलिक वर्गीकरण में जाकर इन सारी चीज़ को डिटेल में करेंगे। Thank you all.